नमस्कार, मैं हूं विनीत त्रिपाठी और आप देख रहे हैं navbharat times dot com। इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को कोरोना वायरस के हल्के लक्षण मिले हैं। रविवार की शाम से ही उनको कुछ बुखार की शिकायत है और उनके गले में खराश हो रही है, जो कि कोरोना वायरस के जो हमको लक्षण पता चलते हैं उनमें से ही दो लक्षण की हल्का सा बुखार आना और गले में खराश होना, वो दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को आ, मिले हैं, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर दिया है। तो इस वक्त सबसे बड़ी खबर यहाँ पर ये आ रही है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने खुद को आइसोलेट कर दिया है। उनको कोरोना वायरस के हल्के लक्षण सामने आए थे, उसके बाद उन्होंने खुद ऐहतियातन के तौर पर खुद को घर पे क्वारंटीन कर दिया है। रविवार की शाम को ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान किया था कि दिल्ली के अंदर दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं वो चाहे निजी हों या प्राइवेट, उनमें सिर्फ दिल्ली के लोग ही इलाज करा सकते हैं। जिसके बाद वो लगातार मीटिंग्स भी ले रहे थे अधिकारियों के साथ में, कोरोना वायरस को किस तरह दिल्ली में को संक्रमण मुक्त किया जाए, क्योंकि हमने पिछले पाँच दिनों से एक जून का एक पखवाड़ा, एक पूरा सप्ताह मान लीजिए, हम लगातार देख रहे हैं कि हर दिन हज़ार से ज़्यादा पेशेंट दिल्ली में निकल रहे हैं, जो कि एक चिंता वाली बात थी। दिल्ली पूरे देश में तीसरा वो शहर बन चुका है जो कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रभावित है। तो उसको देखते हुए दिल्ली सरकार लगातार प्रयास कर रही थी, जिसके चलते दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल लगातार मीटिंग्स कर रहे थे, जायजा ले रहे थे, अस्पतालों में कितने बेड हैं, क्या उनकी तैयारियां हैं, इस बात में लगातार वो मीटिंग्स कर रहे थे। जिसके बाद कल शाम को ये खबर आई, सूत्रों ने बताया कि उनको हल्का बुखार आ रहा है, उनके गले में खराश है, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर दिया है। अब मंगलवार, मंगलवार की सुबह अरविंद केजरीवाल का कोरोना टेस्ट किया जाएगा, जिसके बाद रिपोर्ट आने के बाद ही कोई बात सामने आएगी। और जानकारी के लिए बता दूं कि अरविंद केजरीवाल पहले भी डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, उनको डायबिटिक है, तो इसके चलते अब उनका टेस्ट जो होगा वो मंगलवार को कराया जाएगा, जिसके बाद ये बात सामने आएगी कि आखिरकार ये नॉर्मल सिम्टम्स है, ये कोई सीजनेबल उनको परेशानी हुई है, क्योंकि इस समय मौसम का भी बहुत बड़ा इफ़ेक्ट है बीमारियों में, क्योंकि मौसम बदला है, अचानक गर्मी उसके बाद बारिश, तो उसके कारण भी वायरल फीवर या आ, गले में इन्फेक्शन, कई तरह की बीमारियां सामने आ रही हैं। तो आ, हम तुरंत किसी को आ, ऐसे लक्षण होना और कोरोना पॉजिटिव बताना ठीक नहीं है। अब जब तक उनका चेकअप होगा, जब उनकी कोरोना टेस्ट होगा, उसके बाद ही कोई बात सामने आएगी कि आखिरकार उनको क्या समस्या है या क्या परेशानी उठानी पड़ रही है। लेकिन मैं आपको इधर बता दूं कि दिल्ली में कोरोना का संक्रमण बहुत तेज़ी से फैला है। अनलॉक आज से शुरू हो गया है। आज से मंदिर, धार्मिक स्थल, मॉल, रेस्टोरेंट ये भी खुलने लगे हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में। हालांकि कई राज्य सरकारों ने फैसला लेते हुए एक समय निर्धारित किया है कि इतने दौरान इतने बजे से इतने बजे खुलेंगे। मॉल्स में भी सुरक्षा के काफ़ी इंतज़ाम किए जा रहे हैं, मंदिरों में भी सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर तमाम बोर्ड और नोटिफिकेशन लगाई गई हैं। लेकिन इन सब के बीच हमारी और आपकी भी जिम्मेदारी है कि कोरोना का इस समय बहुत ज़्यादा क्रिटिकल फेज चल रहा है और हर दिन देश के अंदर अगर हम देखें तो आठ से नौ हज़ार पेशेंट डेली आ रहे हैं, तो जिसको लेकर हमें एहतियातन बरतना है और अपने आप को महफूज रखना है।